जैसा कि आप जानते हैं 25 तारीख के दोपहर से भारत जोड़ो न्याय यात्रा का विश्राम का समय था। 26 और 27 को पहले से ही हमने तय किया था कि विश्राम के दिन होंगे और क्योंकि 26 तारीख को दिल्ली से आने जाने के लिए मुश्किल होगा, इसीलिए हमने 25 तारीख दोपहर से जब हम कूच बिहार में प्रवेश किए, तब से हमने भारत जोड़ो न्याय यात्रा को ढाई दिन का विश्राम दिया। कल दोपहर को दो बजे जलपाईगुड़ी में एक पद यात्रा से फिर से भारत जोड़ो न्याय यात्रा की शुरुआत होगी। उसके बाद सिलीगुड़ी जाएँगे। सिलीगुड़ी में करीब दो किलोमीटर का पदयात्रा होगा और एक जनसभा को संबोधित करेंगे राहुल गांधी जी। कल रात को हम उत्तर दिनाजपुर जिले में होंगे, वहीं हम रुकेंगे और परसों हम अररिया जिले में प्रवेश करेंगे बिहार में, और 30 तारीख को भी हम बिहार में रहेंगे। अररिया, पूर्णिया और किशनगंज तीन जिले से बस जाएगा। राहुल जी जनसभाओं को संबोधित करेंगे। हो सकता है एक दो जगहों में पदयात्रा भी होगा। राहुल जी की कोशिश रही है कि रोज सुबह या दोपहर जहां हो सके तीन चार पांच किलोमीटर का पदयात्रा हम करें। सब जगह हो नहीं पाया है, पर अब से मैं समझता हूं रोज चार पांच किलोमीटर का पदयात्रा जरूर होगा। और अररिया, पूर्णिया, किशनगंज होकर हम 30 तारीख रात को वापस पश्चिम बंगाल लौटेंगे। यानी कि पश्चिम बंगाल का पहला फेज कूच बिहार, जलपाईगुड़ी, बाद में सिलीगुड़ी, बाद में उत्तर दिनाजपुर, और 30 तारीख को हम वापस लौट आएंगे पश्चिम बंगाल। और उस के बाद 30 और 31 को मालदा, मुर्शिदाबाद और भीम, बीरभूम से भारत जोड़ो न्याय यात्रा निकलेगा और बीरभूम से होकर हम झारखंड में प्रवेश करेंगे। तो पश्चिम बंगाल का दो फ़ेज़ है। पहला फ़ेज़ अभी चल रहा है। हम कूच बिहार में हम अंदर आए थे, पश्चिम बंगाल के अंदर हम कूच बिहार में हमने प्रवेश किया और हम निकलेंगे इकतीस को बीरभूम से झारखंड जाएँगे। <clears throat> तो इसके बारे में बहुत कुछ सवाल उठे हैं। मैं बिल्कुल साफ़ कर देना चाहता हूँ कि हमने कोई हमारा प्रोग्राम बदला नहीं है। कुछ छोटी मोटी दिक्कतें आ रही हैं। सिलीगुड़ी में अलग अलग जगहों में इम्तिहान हो रहे हैं और कोई हाई कोर्ट का आदेश है उसके अनुसार वहाँ के अधिकारी को कुछ कार्रवाई करनी है। ये सब मैं समझता हूँ बातचीत से हल हो सकता है। हम चाहते थे कि कल 11 बजे को ही हम शुरू करें, पर वो नहीं हो पाया है तो दो बजे से हम जलपाईगुड़ी में जलपाईगुड़ी में शुरू करेंगे पद यात्रा से। वो पद यात्रा करीब दो किलोमीटर लंबा होगा जलपाईगुड़ी में, और उसके बाद सिलीगुड़ी में भी दो किलोमीटर का और वहाँ जनसभा संबोधित करेंगे राहुल जी। खड़गे जी ने पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री के साथ स्वयं बात की है। उन्होंने उनको निमंत्रण भी दिया है। और हम समझते हैं कि पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ने जो बयान दिया था दो दिन पहले कि उनका निशाना बीजेपी है, वो बीजेपी से लड़ रही हैं, बीजेपी को हराना चाहती हैं, और वो भी कांग्रेस का मकसद है, वो भी INDIA गठबंधन का मकसद है। तो इसमें कोई वाद विवाद का मामला नहीं है। यहाँ वहाँ कुछ बोले जाते हैं, पर मैं कहूँ कांग्रेस पार्टी की ओर से हम चाहते हैं कि बंगाल के मुख्यमंत्री भी अगर उनको समय मिले भारत जोड़ो न्याय यात्रा में शामिल हों।
उनका भरपूर हम स्वागत करेंगे। उन्हीं के राज्य में हम होंगे। और हमारे नेतृत्व, कांग्रेस अध्यक्ष, हमारे संसदीय दल के अध्यक्ष सोनिया जी और राहुल जी, तीनों ममता जी का बहुत सम्मान, बहुत आदर करते हैं और वो जानते हैं कि अगर हमें बीजेपी को हराना है, अगर हमें सांप्रदायिक विचारधारा से लड़ना है तो उसमें टीएमसी का शामिल होना और खास तौर से ममता जी का शामिल होना अनिवार्य है। सवाल उठाए गए हैं, आपके सवालों के पहले ही मैं उसका जिक्र कर दूं ताकि आपको कष्ट न मिले सवाल करने का मुझे। बिहार में कुछ बयान आ रहे हैं बिहार में कि एक नए मंत्रिमंडल का गठन होगा। आज ही छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी को कांग्रेस अध्यक्ष ने सीनियर ऑब्जर्वर बिहार के लिए नियुक्त किया है। भारत जोड़ो न्याय यात्रा को लेकर और अन्य जो पार्टी से संबंधित मामले हैं उसके बारे में जो बातचीत करनी है हमारे एमएलए से, हमारे पार्टी संगठन के पदाधिकारियों से, अलग अलग पार्टियों से बघेल जी को नियुक्त किया गया है और मेरी जानकारी में आज रात को ही बघेल जी बिहार पहुंच जाएंगे, पटना पहुंच जाएंगे। 23 जून को मैं याद दिलाना चाहता हूं क्योंकि लोग भूल जाते हैं, 23 जून को पहली बार बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने निमंत्रण दिया था 18 पार्टियों को और पहला मीटिंग विपक्ष की पार्टियों की पटना में हुई 23 जून और उसकी अध्यक्षता बिहार के मुख्यमंत्री ने की। ये पहला बैठक था जहां सभी विपक्ष की पार्टियां, तब 18 थे, वो पटना में एकत्रित हुए, वहां बातचीत हुई। दूसरी बैठक बेंगलुरु में हुई 17 और 18 जुलाई को। बेंगलुरु में इस गठबंधन को इंडिया नाम दिया गया।
और वहीं जुड़ेगा भारत, जीतेगा इंडिया, वहीं से निकला बेंगलुरु के बैठक से। और बेंगलुरु के बैठक में भी बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने उनकी भूमिका बहुत महत्वपूर्ण थी, उन, उनका योगदान महत्वपूर्ण था। इसके बाद तीसरा बैठक इंडिया पार्टियों की 31 अगस्त और पहले सितंबर को मुंबई में हुआ। वहाँ भी उस बैठक में भी बिहार के मुख्यमंत्री ने और सभी नेताओं ने, डीएमके के नेता, एनसीपी के नेता, शिवसेना के नेता, सभी नेता, समाजवादी पार्टी के नेता, सभी ने बातचीत की। वहाँ भी बिहार के मुख्यमंत्री का योगदान महत्व था, महत्वपूर्ण था। तो ये तीन बैठकें हुई हैं। पहले पटना में, वहीं से शुरुआत हुई, उसके बाद में जुलाई के महीने में बेंगलुरु में हुआ और अगस्त और सितंबर के महीने में मुंबई में हुआ। उसके बाद में आप जानते हैं विधानसभा के चुनाव आ गए, औपचारिक तौर से बैठक नहीं हो पाई, जूम मीटिंग हुआ, बातचीत होती रही। तो जो कुछ खबरें आ रही हैं, मैं अनौपचारिक खबरों पर टिप्पणी नहीं कर सकता। आज की स्थिति में कांग्रेस अध्यक्ष जी मल्लिकार्जुन खड़गे जी प्रयास कर रहे हैं बिहार के मुख्यमंत्री से बात करने का। और जो INDIA गठबंधन था, 28 पार्टियों का गठबंधन, जो 18 था पटना में, जो 28 हुआ बेंगलुरु में और मुंबई में, उसको मजबूत करना हर घट जो दल हैं, इसके इस गठबंधन के दल हैं, जो घटक दल हैं, उनकी जिम्मेदारी बनती है और कांग्रेस पार्टी हर कदम लेने के लिए तैयार है ताकि गठबंधन को और मजबूत किया जाए। अभी-अभी समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव जी ने ट्वीट किया है, जो बातचीत चल रही है समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के बीच में, उसके बारे में मैं कह दूं कि अशोक गहलोत जी खुद अखिलेश जी के साथ सीधे संपर्क में हैं। बातचीत उस स्तर पर चल रही है, अशोक गहलोत जी और अखिलेश यादव जी के बीच में चल रही है। बहुत अच्छी तरीके से चल रही है, बहुत रचनात्मक तरीके से, बहुत सकारात्मक तरीके से चल रही है। और जब कोई फॉर्मूला, कोई सीट शेयरिंग अरेंजमेंट तय होगा, उसकी जानकारी हम सबको दे देंगे। पर आज क्योंकि अखिलेश जी ने खुद ये खबर ट्विटर के माध्यम से सबको बताया है कि बातचीत चल रही है और वो खुश हैं उस बातचीत से, मैं कहना चाहता हूं हमारी पार्टी की ओर से अशोक गहलोत जी और अखिलेश जी सीधे संपर्क में हैं और बातचीत चल रही है और अभी शीघ्र वो दोनों मिलने वाले हैं और जो समझौता होगा, आ, मैं समझता हूं उस वो समाजवादी पार्टी के लिए, कांग्रेस पार्टी के लिए, INDIA गठबंधन के लिए फायदेमंद होगा।
Welcome to K-Mall, a premium project by Kaleen Group. K-Mall is in the heart of Kolkata's electronic, garment and lifestyle hub, Khidirpur. K-Mall, which is designed as a world-class mall, is the outcome of endless effort of our experts, combined with modern superb techniques and new age design. Book now.